Helo Student, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Jacpur पे। आज के इस वीडियोस में हम बात करने वाले हैं Class 10 के urdu का, है ना। urdu का मॉडल सेट आपके jac board के द्वारा जारी कर दिया गया है और उसी का क्वेश्चन हम आप लोगों के लेकर सामने लेकर आए हैं। आप कह रहे होंगे सर ये पेन से लिखा गया है। हाँ, ये भी बिल-, बिल्कुल ताज्जुब वाली बात है कि आपके jac board ने जो है हाथ से लिखा हुआ पीडीएफ आप लोगों के लिए जारी किया है, ठीक है। हो सकता है कि वहाँ पे urdu प्रिंटिंग ना हो, इसलिए हाथ से लिखवा करके ये जारी किया गया है। और उम्मीद करते हैं कि यदि आप लोगों ने urdu सब्जेक्ट लिया है अपने मैट्रिक में तो आप लोग उसके बुक को भी खरीदे होंगे और आप लोग उसे तैयारी भी कर रहे होंगे। अब देखिए यहाँ पे हैंडराइटिंग ऐसा है कि बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आ रहा होगा क्या लिखा गया, तो आप लोग घबराइए बिल्कुल भी नहीं, हम एक एक सवाल को बिल्कुल आपको पढ़कर समझाएंगे, ठीक है। और आपको सब समझ में आ जाएगा तो आप अपने बुक से खुद ही इसे सॉल्व कर सकते हैं। और अगर नहीं कर पाइएगा तो हमें कमेंट करके बताइएगा सर हमें इसका फुल सोल्यूशन चाहिए, फुल वीडियो चाहिए, तो हम कोशिश करेंगे आप लोगों के लिए फुल सोल्यूशन और फुल वीडियो लाने के लिए आपके एग्ज़ाम के पहले। तो आज के इस वीडियोज़ में हम सेट 1 पूरा डिस्कस करेंगे, पूरा आपको समझाएंगे क्या है और कैसे कैसे आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक बने रहिएगा। यदि आप हमारे चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा अगली वीडियो के नोटिफिकेशन को पाने के लिए। साथ ही साथ यदि आपको इस पीडीएफ चाहिए तो आप चले जाइएगा हमारे Telegram चैनल के लिंक पर, ठीक है, जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Telegram को जाइए, Telegram को ज्वाइन कीजिए और वहाँ पर जो है आपको मिल जाएगा इसका पीडीएफ, ठीक है ना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे आपको जो है क्या दिया है, ज़रूरी बातें। क्या दिया है, ज़रूरी बातें यहाँ पे लिखा है, देखिए ज़रूरी बातें, है ना। इसके बाद यहाँ पे लिखा गया है सभी सवालात के जवाब अपनी ज़बान में दें, यानी आपको अपने ज़बान में देना है। सभी सवालात के जवाब दिए गए हिदायत के मुताबिक होना चाहिए, ठीक है। सवाल के, आ, सवाल की ज़िम्मत बाएं जानिब हो, दर्ज हो, यानी कि आपका जो है इस तरफ से ऐसे इस, इस डायरेक्शन में लिखना है ना। चलिए उसके बाद है आपका सवालात 3 हिस्सों में तकसीम है, यानी सवाल जो आपको 3 हिस्सों में पूछा जाएगा, सेक्शन ए है ना, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, ठीक है। 3 हिस्सों में सवालात आपके तकसीम है। सवालात के कुल तादाद 19 है, यानी टोटल 19 सवाल आपसे पूछा गया है सेट 1 में, ठीक है। चलते हैं आप क्वेश्चन पे। सबसे पहले आप देखिए सेक्शन 1 की अगर हम बात करें, सेक्शन 1 में सवाल है दर्जा ज़ैल में किन्हीं 5 सवालात के जवाब एक जुमले में लिखना है। यानी आपको करना क्या है, बात को समझिए, आपको ना एक ही जुमले में इसका जवाब देना है। यानी कि एक जुमला कैसे, हम जैसे हम लोग लिखते हैं ना, आम मीठा है, आम मीठा है, तो ये एक जुमला हो गया। यानी एक जुमले में आपको अपनी बात पूरी कर देना है, ठीक है ना। तो चलिए तो अब आते हैं और यहाँ पे आप नंबर देख पा रहे हैं, आपको जो है 5 सवाल के जवाब देना है, प्रत्येक के आपको 2-2 नंबर मिलेंगे। सबसे पहले आपको कहा गया है ड्रामा किस ज़बान का लफ्ज़ है, इसका जवाब आपको देना है। दूसरा सवाल है आपका भागवी चुपके चुपके क्यों रो रही थी, ठीक है। सवाल को सुनते जाइएगा और यदि आपको इसका सॉल्यूशन चाहिए तो इसका सॉल्यूशन भी हम अपलोड करेंगे, आप हमें कमेंट कर कर जरूर कहिएगा। नंबर 3, सर सैयद का असल नाम क्या है, गज़ल के नगवी माने क्या है, समझ गए आप। चलिए नेक्स्ट है हमारा देखिए इस वीडियो को बनाने का मकसद यह है कि आपको क्वेश्चन को समझा दिया जाए, यदि आप क्वेश्चन नहीं पढ़ पा रहे हैं तो आपको समझ में आने चाहिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये क्या लिखा है, यहाँ पे मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है क्या लिखना चाह रहा था, लेकिन यहाँ पे अगर हम कोशिश करें तो यहाँ पर ये माज लिखना होगा या फिर बदावी का असल नाम क्या है, ठीक है। तो ये इससे आप पकड़ लेंगे, आपके बुक में होगा। नेक्स्ट है मुहावरा, क्या दिया है, मुहावरा दिया गया है, ठीक है। मुहावरा है लिखे लकीर का फ़कीर, क्या है, लकीर का फ़कीर। देखिए ये यही सब बच्चों को दिक्कत हो रही है पढ़ने में। काफ़ी सारे हमारे कमेंट आ रहे थे और Telegram पे भी मैसेज आ रहा था कि सर urdu हम पढ़ नहीं पा रहे हैं, ऐसा लैंग्वेज में लिखा गया है, अगर आप urdu पढ़ाते हैं तो हमें समझा दीजिए, तो हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं। और यदि आपको इसका हल चाहिए, पूरा आंसर चाहिए तो हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक करना तो बिल्कुल मत भूलिएगा। लाइक कीजिएगा तभी हम आपके लिए वीडियोज़ बना पाएंगे, ठीक है ना। तो कह रहा है लकीर का फ़कीर का माने बताते हुए जुमला बनाइए। जैसे होता है ना लकीर का फ़कीर, तो इस पर माने भी बताते हुए इसके जुमला में प्रयोग करना है, ठीक है। फिर एक मुहावरा है दाल में काला नज़र आना का माने बताते हुए जुमला बनाना है। जैसे दाल में काला नज़र आना है ना, तो इसका माने बताना है और उसके जुमले में प्रयोग कर देना है, यानी वाक्य होता है। अब आते हैं सेक्शन बी में। सेक्शन बी में आपको कह रहा है आ, कि दर्जा ज़ैल में से किन्हीं पांच सवालात के जवाब आपको पचास लफ्ज़ में देना है, ठीक है। वहाँ एक जुमले में देना था, यहाँ पचास लफ्ज़ में देना है और प्रत्येक पाँच के जो तीन तीन नंबर आपको दिया जाएगा, जो कि टोटल पंद्रह सवालात है, ठीक है। सवाल है हमारा सिपाही शलमा और किशन कनूर को, है ना, मिसकी, देखिए यही सब जो है ना, यही सब स्पेलिंग जो है समझ में नहीं आता है, किस किस कर सैर है, है ना। देखिए बाहर क्यों ले जा रहे थे, तो इसको थोड़ा सा समझना होगा ये क्या लिखना चाह रहा है, ठीक है। आपके क्वेश्चन आप मिला लीजिएगा, आपका ये सिपाही वाला जो चैप्टर होगा आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है ना। देखिए बहुत सारा सवालात समझ में नहीं आ रहा है। इस्लाम में औरतों को क्या हुकूक है, अगला सवाल देख लीजिएगा क्वेश्चन नंबर नाइन, इस्लाम में औरतों के क्या हुकूक और इख्तियारात दिए गए हैं। देखिए ये साफ़ लिखा, हमने साफ साफ पढ़ दिया, ठीक है। अब लिखा कुछ रहेगा, पढ़ कुछ देंगे तो आप भी कहेंगे सर आप गलत बता रहे हैं, तो जो नहीं पढ़ पा रहे हैं हम भी, वो भी आपको क्लियर कर दे रहे हैं, ठीक है। सुल्तान कौन है, देखिए ये सफ़ा लिखा है तो हमने पढ़ न दिया, अब कहीं पर लिखा ही नहीं है ठीक से, तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा वो क्या लिखना चाह रहा है। इसके मिजाज से वाकिफ़ियत है ना का इजहार करें, हो गया। अगला सवाल है हमारा, फिर यहाँ पे देखिए वही बात है, यहाँ पे आप देख लीजिएगा ये स्पेलिंग क्या है, ठीक है, जानी है कि ये क्या है, आप देख लीजिएगा। बदावी के ने गज़ल में दिल को नूरा निराली बस्ती क्यों कहा, ये देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है, ठीक है, ये सवाल आता है एग्जाम में, इसको देख लीजिएगा। मतला किसे कहते हैं, अगला सवाल है मतला किसे कहते हैं, काफ़ी है ग्रामर से आपसे पूछ लिया गया है, हमें मिसाल के साथ आपको बताना है कि मतला किसे कहते हैं। पाबंद नज़्म की तारीफ़ और मिसाल लिखे, तो पाबंद जो नज़म है ना उसका जो है आपका देखिएगा एक शॉर्ट निकाल के दिया जाता है ना, समरी, अंग्रेजी में उसको समरी कहता है, पोयम होता है उसको फिर हिंदी में समझा दिया जाता है उसको डिटेल करके, तो उसी तरीके से आपको जो है इसका तारीफ़ बयान कर देना है, ठीक है। तल तलमिया होगा, ये तस्मिया होगा, क्या है देख लीजिएगा, इसकी तारीफ़ बयान करना है ना, ठीक है, यानी उसके उसके बारे में लिखना है डेफिनेशन। अब आते हैं पार्ट थर्ड यानी सी में। सी में आपसे कह रहा है दर्जा ज़ैल में से किन्हीं तीन सवालात के जवाब आपको देना है और प्रत्येक सवाल जो है पाँच नंबर का होगा, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सवाल होगा। तो इसके बाद आपसे कहा गया है इसमें नज़्म गर्मी और दियाई बाज़ार का खुलासा लिखें, है ना, उसको लिख दीजिएगा। उसके बाद urdu ड्रामा के तारीफ़ और तारीफ़ और नक्का के बारे में लिखें, ठीक है, ये देख लीजिएगा क्या लिखा है। मौलवी अब्दुल्ला हक की हयात व अदबी का ज़माना का जायज़ा ले, यानी उनके बारे में लिखना है, जायज़ा लेने का मतलब। हमारे मुल्क में औरतों के हालात पर एक मजमून लिखे। देखिए ये क्लियर लिखा था, हमने पढ़ दिया। देखिए कहीं कहीं पर दिक्कत हो रही है, उनके लफ्ज़ों को पेन से लिखा गया ना, अगर ये टाइपिंग रहता तो बिल्कुल जैसे हम लोग बुक पढ़ते हैं तो बुक में टाइप किया हुआ रहता है, छपा हुआ रहता है, तो हम लोग कहीं पर भी फंसते नहीं हैं। पेन वाले क्या है, उसका हैंड राइटिंग पे डिपेंड कर रहा है वो किस तरह से लिख रहा है, है ना। अब आप ही बताइए यहाँ पर ये ते बनाया है कि नू बनाया, समझ में आ रहा है नहीं ना। तो चलिए अब आते हैं हम लोग अगले नीचे, क्या है, कंप्यूटर। देखिए कितना अच्छा वर्ड है कंप्यूटर, समझ में आ गया। कंप्यूटर के उन्वान पर एक मजमून लिखे, यानी कि कंप्यूटर पर लेख आपको लिख देना है। तो आपको तो सबसे पहले आपको मैट्रिक के लिए एक लेख आपको पता चल गया कि कंप्यूटर पे आपको कंप्लीट करना है, ठीक है, तो इसको ज़रूर से कंप्लीट कर लीजिएगा। और अगर आपके पास नहीं है तो प्लीज़ कमेंट कर कर हमें बताइएगा कि हमें प्रॉब्लम हो रही है, हम बिल्कुल तैयार हैं आप लोगों के लिए क्लास लेकर आने के लिए, ठीक है ना। चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में, थैंक यू।